Hi students, welcome to biology online classes. Today we read oogenesis. आज हम Oogenesis पढ़ेंगे। तो Oogenesis किसको बोलते हैं? जो फीमेल गैमेट ओवा बनने की जो प्रोसेस है, प्रीमोर्डियल सेक्स सेल से क्या बनता है? ओवा, ओवेरी में, उसको हम बोलते हैं Oogenesis. तो Oogenesis प्रोसेस में कौन कौन से स्टेप इन्वॉल्व है वो हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। Millions of oogonia in each ovary. Each ovary में क्या होते हैं? मिलियंस ऑफ oogonia प्रेजेंट होते हैं ड्यूरिंग एम्ब्रियोजेनिक स्टेज। जो एम्ब्रियोजेनिक स्टेज है यानी चाइल्ड का जन्म होने से पहले ही जो फीमेल है, फीमेल चाइल्ड, फीमेल फीटस, उसके अंदर ऊगोनिया बनने क्या हो जाते हैं? स्टार्ट हो जाते हैं। और वो मिलियंस ऑफ ऊगोनिया क्या होते हैं? प्रेजेंट होते हैं। और फिर उसमें क्या स्टार्ट होता है? माइटोसिस डिफ्रेंशिएशन होता है। माइटोटिस, माइटोसिस डिफ्रेंशिएशन होके और क्या बनती है? प्राइमरी oocyte बनती है। क्या बनती है? प्राइमरी oocyte. और जो ये प्राइमरी oocyte है इसमें फिर नेक्स्ट क्या होता है? मियोसिस फर्स्ट होता है प्राइमरी oocyte में। प्राइमरी oocyte में मियोसिस फर्स्ट होता है और इसके चारों ओर एक क्या बन जाती है? लेयर बन जाती है प्राइमरी oocyte के चारों ओर। और जो प्राइमरी oocyte में फिर क्या होगा? मियोसिस। जो प्रोफेज फर्स्ट में ही क्या हो जाएगा? वापस स्टॉप हो जाएगा। प्रोफेज फर्स्ट में क्या हो जाएगा? स्टॉप हो जाएगा। जो प्राइमरी oocyte जो बनने की प्रोसेस है ये प्रोफे, प्रोफेज फर्स्ट में क्या हो जाती है? होल्ड हो जाती है। और फिर नेक्स्ट इसमें प्राइमरी oocyte से क्या बनती है? प्राइमरी फॉलिकल बनती है। क्या बनती है? Primary follicle. Primary follicle के चारों ओर एक लेयर बननी स्टार्ट हो जाती है, थिक लेयर बननी स्टार्ट हो जाती है। और उस लेयर को हम बोलते हैं ग्रेनुलोसा थीका। ग्रेनुलोसा लेयर बननी स्टार्ट होती है, उस लेयर को हम क्या बोलते हैं? थीका बोलते हैं। उस लेयर को क्या बोलते हैं? थीका। और ये लेयर बनने के बाद में जो प्राइमरी फॉलिकल है वो सेकेंडरी फॉलिकल में क्या हो जाती है? चेंज हो जाती है। और सेकेंडरी जो फॉलिकल है ये टर्सरी फॉलिकल में चेंज हो जाती है, टर्सरी फॉलिकल में। और टर्सरी फॉलिकल में एक क्या बनती है? फ्लूइड कैविटी का फॉर्मेशन होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? एंट्रम बोलते हैं। जिसको हम क्या बोलते हैं? एंट्रम बोलते हैं। तो सबसे पहले किसका फॉर्मेशन हुआ? इस टाइप से ये प्राइमरी oocyte का फॉर्मेशन हुआ। प्राइमरी oocyte का फॉर्मेशन होने के बाद में ये किसमें कन्वर्ट हो जाती है? ये कन्वर्ट हो जाती है प्राइमरी फॉलिकल में। प्राइमरी फॉलिकल में ये क्या उसकी कन्वर्ट हो गई। उसके बाद में इसके चारों ओर और थिक लेयर बन जाती है, ग्रेनुलोसा लेयर बन जाती है, एक थिक लेयर बन जाती है। तो थिक लेयर बनने के बाद में किसमें चेंज हो गई? सेकेंडरी फॉलिकल में चेंज हो गई। और सेकेंडरी फॉलिकल किसमें चेंज हो जाएगी? टर्सरी फॉलिकल में चेंज हो जाएगी। टर्सरी फॉलिकल में कब चेंज होगी? जब इसके चारों एक क्या बन जाएगी? फ्लूइड कैविटी बन जाएगी इस टाइप से। ये फ्लूइड कैविटी जिसको हम क्या बोलते हैं? एंट्रम बोलते हैं। जिसको हम क्या बोलते हैं? एंट्रम बोलते हैं। और जो टर्सरी फॉलिकल है ये अब किसमें चेंज होगी? सेकेंडरी oocyte में चेंज होगी। और वो भी कौन सी स्टेज आएगी तब ये होगी प्यूबर्टी में। जब सेक्स ऑर्गन मेच्योर हो जाएँगे तब क्या बनेगी? सेकेंडरी oocyte बनेगी, वो भी किससे? टर्सरी फॉलिकल से। तो जहाँ पर वो जो मियोसिस फर्स्ट है वो होल्ड हुई थी कहाँ पर? प्राइमरी oocyte का जब फॉर्मेशन हुआ था, फिर उसमें क्या हुआ था? मियोसिस फर्स्ट हुआ था, तो प्रोफेज फर्स्ट में क्या हो गई थी? होल्ड हो गई। तो ये मियोसिस कंप्लीट यहाँ आके हुई है, सेकेंडरी oocyte पे आके क्या हुई है? कंप्लीट हुई है। तो ये ये प्रोसेस तो स्टार्ट हो गई थी जन्म से पहले ही। ऊपर वाली जो मिलियंस ऑफ oogonia प्रेजेंट है और जो सेकेंडरी oocyte है वो बनी है प्यूबर्टी स्टेज में, जब सेक्स ऑर्गन क्या हो गए? मेच्योर हो गए, यानी फिफ्टीन से सिक्सटीन एज में कम्प्लीटली क्या बनती है? सेकेंडरी oocyte बनती है। और सेकेंडरी oocyte बनने के बाद में किसका फॉर्मेशन होता है? ग्राफियन फुल ग्राफियन फॉलिकल का फॉर्मेशन होता है। और उसके बाद में उसके चारों ओर एक लेयर बनती है जिसको बोलते हैं हम जोना पेलुसिडा लेयर का फॉर्मेशन होता है। और बाद में ग्राफियन फॉलिकल से क्या होता है? ग्राफियन फॉलिकल रप्चर होके और ओवा रिलीज कर देती है, जिस प्रोसेस को हम बोलते हैं ओवुलेशन। तो ये स्टेप हम इसमें पढ़ेंगे जो मैंने यहाँ पे संक्षेप में बताया है। तो यहाँ पर ये देखो इस टाइप से क्या है, ये ऊगोनिया है। ऊगोनिया जो देखो कौन सी स्टेज में प्रेजेंट है? फीटल लाइफ में प्रेजेंट है, यानी अभी तक यूटेरस के अंदर है। उस टाइम ये क्या प्रेजेंट है? ऊगोनिया प्रेजेंट है, बहुत सारी ऊगोनिया प्रेजेंट है। तो मान लीजिए हम ये एक ऊगोनिया ले लेते हैं जिसमें क्रोमोसोम भी कितने हैं? फोर्टी सिक्स है, यानी ये डिप्लॉइड है अभी, जिसमें क्या होता है? माइटोसिस डिफ्रेंशिएशन होता है। माइटोटिस माइटोसिस क्या होता है? डिफ्रेंशिएशन, यानी ये मेच्योर होती है और जिसे क्या बनती है? प्राइमरी oocyte बनती है। और प्राइमरी oocyte में फिर क्या होता है? मियोसिस फर्स्ट डिवीजन होता है, कंप्लीट प्रियर टू ओवुलेशन। और जो मियोसिस फर्स्ट है वो यहाँ पर क्या हो जाती है? होल्ड हो जाती है, एक बार यहाँ पर कंप्लीट नहीं होती है। कंप्लीट कहाँ पर जाकर होती है? जब ओवुलेशन होगा तब ये क्या होगी? कंप्लीट होगी। प्यूबर्टी स्टेज में ये क्या होगी? कंप्लीट होगी। तो यहाँ पे देखो प्राइमरी oocyte में क्या हुआ? मियोसिस फर्स्ट हुआ।
तो मियोसिस फर्स्ट में तुम्हें बताया, वहाँ पर हमने स्पर्मेटोजेनेसिस पढ़ा था। तब मियोसिस, मियोसिस में टू सेल बन रही थी और फिर मियोसिस सेकेंड में और टू टू सेल बन के इस टाइप से फोर स्पर्म बने थे, फोर स्पर्म बने थे स्पर्मेटोजेनेसिस में वहाँ पे। बट Oogenesis में हमें ओवा कितना बनाना है, एक बनाना है, वन ओवा बनाना है, सिर्फ वन ओवा बनाना है। तो यहाँ पर, यहाँ इसको हमने क्या कर दिया, डिस्ट्रॉय कर दिया, तो यहाँ पर फिर एक सेल रहेगी, फिर इसको और हम क्या कर देंगे, डिस्ट्रॉय कर देंगे। हम्म, तो इसमें वन ओवा बनेगा जब ये Oogenesis प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी, और टू क्या बनेगी साथ में, पोलर बॉडी बनेगी। तो इसको हम देखते हैं। तो ये प्राइमरी oocyte है, इसमें मियोसिस फर्स्ट हुआ तो एक तो क्या बन गई, पोलर बॉडी बन गई, तो ये ये बनी प्राइमरी oocyte से बनी, उसको तो हम बोलते हैं फर्स्ट पोलर बॉडी। और प्राइमरी oocyte से क्या बनती है, फिर सेकेंडरी oocyte बनती है, जो कौन सी स्टेज में बनती है, प्यूबर्टी स्टेज में बनती है। यहाँ पे मियोसिस हुआ तो मियोसिस में तुम्हें पता है क्या हो जाती है, क्रोमोसोम नंबर हाफ हो जाती है, तो यहाँ पर ट्वेंटी थ्री हो गई, यानी डिप्लोइड से क्रोमोसोम क्या हो गए, हेप्लोइड हो गए। और प्यूबर्टी स्टेज में क्या बन गई, सेकेंडरी oocyte बन गई। सेकेंडरी oocyte का यहाँ पे क्या हो गया, फॉर्मेशन हो गया। फिर सेकेंडरी oocyte का फॉर्मेशन होने के बाद में ग्राफियन फॉलिकल बनती है और ओवुलेशन होता है। तो ओवुलेशन हो, होगा तब एक सेकेंड पोलर बॉडी और बनेगी, सेकेंड पोलर बॉडी और बनेगी, यानी ये जो पोलर बॉडी है ये क्या हो जाएगी, डीजेनरेट हो जाएगी या नष्ट हो जाएगी। बचेगा कौन, सिर्फ ओवा बचेगा, ये ओवम बचेगा, यानी ये एडल्ट रिप्रोडक्टिव लाइफ में क्या होगा, ओवुलेशन होगा। तो ये प्रोसेस है Oogenesis. The process of oogenesis in females ovary is more complicated than spermatogenesis. Spermatogenesis से ये ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है Oogenesis जो प्रोसेस है। During oogenesis the cell separate from germinal epithelial and enter into cortex of a ovary. जब Oogenesis प्रोसेस स्टार्ट होती है तो, तो सबसे पहले जो ऊगोनिया है उसमें माइटोसिस क्या होता है, डिफ्रेंशिएशन होता है, और उसमें से एक सेल सेपरेट होके किसमें इंटर करती है, जो ओवेरी का कॉर्टेक्स है उसमें क्या करती है, ये इंटर करती है। This diploid cell is with totipotency that is called a primordial germ cell. और जो ये सेल है अभी जो ओवेरी के कॉर्टेक्स में इंटर की है, ये क्या होती है, डिप्लोइड सेल होती है। डिप्लोइड सेल है तभी तो इसमें आगे क्या होगा, मियोसिस होगा। इसको हम प्राइमरी oocyte बोल सकते हैं। तो प्राइमरी oocyte में सबसे पहले क्या होता है, मियोसिस होता है, और उससे क्या बनती है, secondary oocyte.
This the process of oogenesis is also complicated in completed in three step. और ये थ्री स्टेप में हम पढ़ेंगे इसको। सबसे पहले हम पढ़ेंगे मल्टीप्लिकेशन फेज, सेकंड पढ़ेंगे ग्रोथ फेज और थर्ड पढ़ेंगे हम मैचुरेशन फेज। तो सबसे पहले है मल्टीप्लिकेशन फेज। तो मल्टीप्लिकेशन फेज में क्या होता है, the primordial germ cells is transfer into egg mother cell. Multiplication phase में जो प्रीमोर्डियल सेक्स सेल है वो कन्वर्ट हो जाती है किसमें, एग मदर सेल में, by successive mitotic division in it oogonia are formed. और उनमें क्या होता है, माइटोटिक डिवीजन होता है ऊगोनिया में, जो माइटोटिक डिफरेंशिएशन होता है उसमें। One oogonium takes part in oogenesis and rest oogonia change into nurse cell और follicle cell. The oogonia are neither formed nor add after birth. जो ऊगोनिया है वो बर्थ से पहले ही बन जाती है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने पहले ही बताया था। जो मिलियंस ऑफ ऊगोनिया है वो प्रेजेंट होती है फिटल लाइफ में। आफ्टर बर्थ के बाद में तो ऊगोनिया क्या हो जाते हैं, क्या होते जाते हैं, कम होते जाते हैं। बर्थ के बाद में ऊगोनिया का फॉर्मेशन नहीं होता है। ग्रोथ फेज नेक्स्ट स्टेप है हमारा ग्रोथ फेज। तो ग्रोथ फेज में क्या होता है, इसमें प्राइमरी oocyte का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। The essential nutritive materials are synthesized and deposit in this important phase. The oogonia increase unexpectedly in size, that is called primary oocyte. The growth of oocyte is by follicle cells in mammals. और प्राइमरी oocyte की जो फिर ग्रोथ होती है तो उसमें फोलिकल सेल्स क्या हो जाती है, डिपॉजिट हो जाती है प्राइमरी से oocyte के चारों ओर, जिसके द्वारा प्राइमरी फोलिकल का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। उसके बाद में सेकेंडरी फोलिकल, उसके बाद में टर्सरी फोलिकल और उसके बाद में वापस सेकेंडरी oocyte बनती है। In egg laying animals yolk is synthesized in liver which is transferred in oocyte through mother's blood. तो जो एनिमल्स है इनमें जो योक है, जो योक जो एग में प्रेजेंट होता है वो लीवर में उसका क्या होता है, फॉर्मेशन होता है और वो बाद में उस साइड में क्या हो जाता है, ट्रांसफर्ड हो जाता है मदर के ब्लड के द्वारा। Growth phase can be divided into two phase, previtellogenesis and vitellogenesis. The volume of nucleus and cytoplasm increase in previtellogenesis. Lamb brush chromosome is formed and cytoplasm increase.
और जो ये प्रोसेस है ग्रोथ फ़ेज़, इसमें जो लैम्प ब्रश क्रोमोसोम है उनका क्या होता है, फॉर्मेशन होता है और साइटोप्लाज्म क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। Ooplasm is organised with glycogen, carbohydrate, fat and protein और yolk is synthesized and deposit in vitellogenesis period. The chemical composition of yolk is in the form of chemical composition दे रखा है यहाँ पर योक का, जो एक में जो योक होता है येलो येलो कलर का, उसमें 48.7% क्या होता है वाटर होता है, 16.7% क्या होता है प्रोटीन और 32.6% क्या होता है phospholipid and neutralised fat and 1% क्या होता है कार्बोहाइड्रेट होता है योक में। नेक्स्ट फ़ेज़ है maturation phase. Maturation phase start after completion of growth phase in primary oocyte. तो प्राइमरी oocyte में कंप्लीट ग्रोथ हो जाएगी, उसके बाद में मैच्योरेशन फ़ेज़ क्या होती है स्टार्ट होती है। It undergoes by meiotic division. यहाँ पे डिवीजन कौन सा हो रहा है उसका ध्यान रखना है, यहाँ पे मियोटिक डिवीजन हो रहा है न कि माइटोटिक। मियोटिक डिवीजन में क्या होता है, क्रोमोसोम नंबर क्या हो जाती है, हाफ हो जाती है, which includes two successive division in meiosis first primary oocyte divided into two unequal cells. So meiosis first होती है किसमें, प्राइमरी oocyte में, तो उसमें टू अनइक्वल सेल बन रही है। यहाँ पे देखो अनइक्वल दे रखा है, अनइक्वल क्यों दे रखा है, ये सेल्स है, ये कन्वर्ट होगी तो इनसे एक तो क्या बनेगी पोलर बॉडी बनेगी और एक क्या बनेगा यहाँ पे सेकेंडरी oocyte बनेगी। यहाँ पे सेल की जो साइज है वो क्या नहीं है, बराबर नहीं है, ये तो क्या हो जाएगी डीजेनरेट हो जाएगी, नष्ट हो जाएगी polar body. First is very large having yolk and second is very small. Large cell is called secondary oocyte. तो लार्ज सेल बनेगी, मियोसिस फर्स्ट होगा जब प्राइमरी oocyte में, तो जो लार्ज सेल है उसको हम क्या बोलेंगे, सेकेंडरी oocyte बोलेंगे। And second small is called first polar body, और जो सेकेंड है उसको हम फर्स्ट पोलर बॉडी बोलेंगे। जो ऊपर मैंने डायग्राम बनाया है उसमें ये सारी बातें आ गई है, उसी को देख देख के हम क्या लिख सकते हैं, थ्योरी लिख सकते हैं इजी रूप से। After this meiosis second take place in both cells, it is also unequal resulting large yolked daughter cell is called ootid और actual ovum and small cell called second polar body. और नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, जो सेकेंडरी oocyte है उसमें वापस क्या होगा, मियोसिस सेकेंड होगा। तो मियोसिस सेकेंड होगा तो वहाँ पर भी टू अनइक्वल सेल मिले बनेगी, जो एक स्मॉल सेल बनेगी उसको तो हम बोल देंगे सेकेंडरी पोलर बॉडी या सेकेंड पोलर बॉडी और एक एक्चुअल क्या हो जाएगा, ओवा हो जाएगा जो लार्ज होगा। Only ovum takes part in reproduction, rest polar bodies do not take part in reproduction and at last destroyed. तो ओवा ही है, यही रिप्रोडक्शन जो प्रोसेस है उसमें क्या होता है, इंक्लूड होता है। और जो पोलर बॉडीज बनती है वो एट लास्ट क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है, नष्ट हो जाती है। In most of animals only first meiotic division is performed in maturation phase of oogenesis and usually there is no any division in secondary oocyte till fertilization. यानी मोस्ट ऑफ एनिमल्स यानी मैमल्स में क्या होता है, जो प्राइमरी जो oocyte बनी थी oocyte मैंने पहले ही बताया था कि इसमें जो मियोसिस फर्स्ट होगा वो क्या हो जाएगा, होल्ड हो जाएगा, एक बार होल्ड हो जाएगा। और जब प्यूबर्टी स्टेज आएगी तभी उससे क्या बनेगी, सेकेंडरी oocyte बनेगी। क्या बनेगी, सेकेंडरी oocyte बनेगी। और सेकेंडरी oocyte में एक बार आगे क्या नहीं होगा, डिवीजन नहीं होगा। वो डिवीजन तभी होगा जब उनमें क्या हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होगी, तभी उसमें डिवीजन होगा और सेकेंड पोलर बॉडी बनेगी और क्या बनेगा, ओवा बनेगा। वहाँ पर ये प्रोसेस कंप्लीट होगी, वहाँ पर ही सेकेंडरी oocyte बनेगी। ये देखो division in secondary oocyte till fertilization, यानी फर्टिलाइजेशन प्रोसेस स्टार्ट होगी तब सेकेंडरी oocyte में क्या होगा, डिवीजन होगा। Meiosis second occurs along with fertilization in egg cell. तो मियोसिस सेकेंड है वो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होती है तब मियोसिस सेकेंड प्रोसेस कंप्लीट होती है। Each primary oocyte is surrounded by granulosa cells that is called primary follicle. और जो oocyte है, जो प्राइमरी oocyte है, तभी तो मैंने स्टेप वाइज लिखा है वो कि प्राइमरी oocyte से क्या बनती है, प्राइमरी फॉलिकल बनती है। तो ये देखो प्राइमरी oocyte granulosa cell से क्या होती है, सराउंडेड होती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्राइमरी देखो फॉलिकल बोलते हैं। और a large number of these follicles are destroy during the period of birth to become adult, by which only 16,000 to 18,000 primary follicle are remained in each ovary. और जो ये फॉलिकल्स है, ये लार्ज नंबर ऑफ फॉलिकल क्या हो जाते हैं, period from birth to become adult, यानी जन्म लेने के बाद में जब एडल्ट होता है तब तक क्या हो जाती है, प्राइमरी फॉलिकल, ये जो फॉलिकल है लार्ज नंबर ऑफ फॉलिकल्स, ये क्या हो जाती है, डिस्ट्रॉय हो जाती है। और ओनली फॉर कितनी बचती है, सिक्सटी थाउजेंड से एट्टी थाउजेंड फॉलिकल्स ओवरी में शेष बचती है।
This primary follicle is, और नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, जो प्राइमरी फॉलिकल है उसके चारों ओर भी एक लेयर बन जाती है, सेल्स की ग्रेनुलोसा लेयर बन जाती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, थीका बोलते हैं। This primary follicle is surrounded by several new granulosa layer theca, these are called secondary follicle. और जो थीका लेयर बनने के बाद में हम प्राइमरी फॉलिकल को क्या नाम दे देंगे, सेकेंडरी फॉलिकल नाम दे देंगे। These are soon converted into tertiary follicle. और ये जल्दी ही किसमें कन्वर्ट हो जाती है, टर्सरी फॉलिकल में कन्वर्ट हो जाती है और एक साथ में क्या बनाती है, फ्लूइड कैविटी बनाती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, एंट्रम बोलते हैं। Antrum is found. Theca remains in the form of two layers, theca interna and theca externa. और जो थीका लेयर है इसमें टू लेयर होती है, एक तो अंदर वाली लेयर और एक बाहर वाली लेयर। अंदर वाली लेयर को हम क्या बोलते हैं, इंटरना, बाहर वाली लेयर को क्या बोलते हैं, externa. In these tertiary follicles primary oocytes increase for meiosis first. After meiotic, meiotic division tertiary follicle transfer into mature follicles means Graafian follicle. और जो बाद में जो टर्सरी फॉलिकल है वो किसमें चेंज हो जाती है, ग्राफियन फॉलिकल में चेंज हो जाती है। और सेकेंडरी oocyte का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। Secondary oocyte is formed as a result of meiotic division a new membrane zona pellucida का फॉर्मेशन होता है। Zona pellucida is formed around it. Secondary oocyte is released by the Graafian follicle from ovary. और सेकेंडरी जो oocyte है वो किसके द्वारा रिलीज होती है, ग्राफियन फॉलिकल के द्वारा होता है। जब ग्राफियन फॉलिकल क्या होगी, रप्चर होगी, तब क्या रिलीज होगा, ओवेरी से ओवा रिलीज होगा। और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ovulation. This process is known as ovulation which are repeated after twenty eight days in human. जो फीमेल है उसमें ट्वेंटी एट डेज में वन ओवा क्या होता है, रिलीज होता है, one ova after twenty eight days, यानी हर मंथ बोल सकते हैं कि पर मंथ वन ओवा क्या होता है, रिलीज होता है ग्राफियन फॉलिकल से ओवेरी में, और उसको हम बोलते हैं ओवुलेशन। क्या बोलते हैं, ओवुलेशन बोलते हैं। ओवेरी से ग्राफियन फॉलिकल क्या करती है, रिलीज करती है। अब हम देखते हैं एग ऑफ मैमल। जो हमने ओवा पढ़ा है वो कैसा होता है वो हम देखेंगे। The eggs of mammal are alecithal and isolecithal type. जो मैमल का जो एग है, ये क्वेश्चन पूछ रखा है, तो पीछे की क्वेश्चन है कि मैमल्स में जो एग है वो कौन से टाइप का होता है, तो लेसिथल और आइसोलेसिथल टाइप का होता है। दियर डायमीटर जो ओवा का या एग का जो डायमीटर है वो कितना होता है, hundred to one fifty micrometer होता है। The ova release from ovary is not completely mature. जो ओवा रिलीज होता है ये क्या नहीं होता है कम्प्लीटली, अभी क्या नहीं हुआ, मेच्योर नहीं हुआ। मैंने बोला था कि वहाँ पे मियोसिस क्या नहीं हो रही, कंप्लीट नहीं हो रही है। मियोसिस फ़र्स्ट तक ही कंप्लीट हुआ था secondary oocyte. Secondary oocyte meiosis first complete होती है तब बनती है। तब एक तो क्या बनती है, सेकेंडरी oocyte बन रही थी और एक क्या बन रही थी, फ़र्स्ट पोलर बॉडी बन रही थी। अब सेकेंडरी oocyte में आगे जो मियोसिस सेकेंड कंप्लीट होगी वो फर्टिलाइजेशन प्रोसेस जब स्टार्ट होगी तब होगी, तब एक सेकेंड पोलर बॉडी बनेगी और एक ओवा बनेगा। Completely mature it is secondary oocyte, यानी कंप्लीट मेच्योर नहीं होता है, वो किसकी फॉर्म में होता है, सेकेंडरी oocyte की फॉर्म में होता है। Nucleus is situated towards large sized animal pole. The quantity of yolk is much less और नेग्लिजिबल, यानी जो मैमल का जो एग है उसमें जो क्वांटिटी है योक की वो क्या होती है, लेस होती है या नेग्लिजिबल होती है। और इसमें पोल की साइड जो सेल सेल है जो उसमें न्यूक्लियस क्या होता है, लार्ज होता है। Outside the cell membrane is transparent, जो आउट सेल है वो क्या होती है, ट्रांसपेरेंट होती है और नॉन सेलुलर लेयर जिसको हम क्या बोलते हैं, जोना पेलुसिडा बोलते हैं, named covering is present. Outside of zona pellucida a covering of follicle cells corona radiata is found. और जोना पेलुसिडा के बाहर एक और लेयर होती है जिनमें फोलिकल सेल्स होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, कोरोना रेडिएटा बोलते हैं। तो यहाँ पे ओवा का डायग्राम है वो दिखा रखा है, स्ट्रक्चर ऑफ ह्यूमन ओवम। तो जो बाहर जो सेल्स दे रखी है, जो फोलिकल सेल्स है, इनको हम क्या बोलते हैं, कोरोना रेडिएटा बोलते हैं। और इसके अंदर वाले जो ब्लैक ब्लैक ये दिखा रखी है थिक लेयर, इसको क्या बोलते हैं हम, जोना पेलुसिडा बोलते हैं। और ये अंदर क्या दे रखा है, साइटोप्लाज्म दे रखा है। और स्पिंडल फॉर्मर सेकेंडरी मियोसिस, यहाँ पर जब सेकेंड मियोसिस होगी तब ये क्या बन जाएगी, यहाँ पे पोलर बॉडी बनेगी। ये तो देखो यहाँ पे फ़र्स्ट पोलर बॉडी है और ये यहाँ पर एक सेकेंड पोलर बॉडी बनेगी। थैंक यू, आज के लिए इतना ही।